टीवी की दुनिया का पॉपुलर और कॉंट्रोवर्शिल शो बिक बॉस सीजन सोला अब समाप्त हो चुगा है सीजन सोला के विजेता रहे रैपर एमसी स्टैन अगर शो में एमसी स्टैन के बारे में बाते करें तो शुरुआत में वो शो के अंदर स्ट्रगल करते नज़र आए लेकिन फिर वो धीरे धीरे सबसे घुलते मिलते गए और उन्हें शो का मतलब भी समझ में आने लग गया और फिर अंत में जीत के मजबूत दावेदार माने जाने वाले कंटेस्टेंट प्रियंका चोधरी और शिव ठाकरे को हरा कर ट्रॉफी अपने नाम कर ली शो के अंदर एमसी स्टैन की लडाईयां भी हुई और वो रोते हुए भी दिखाई दिये शो जितने के बाद ट्रॉफी के लावा एमसी स्टैन को विनर के तौर पर 31,80,000 रुपए और एक कार में ली दादे की एमसी स्टैन पुने से हैं एमसी स्टैन अपने गानों को लेकर कई बार विवादों में भी आ चुके हैं तो ही बिग बॉस हाउस में एमसी अपने दो चीजों को लेकर काफी चर्चा में रहें एक उनके जूते जिनके कीमत 80,000 रुपए बताई जाती है और एक उनकी चेन जिसके कीमत 1,5 करोड बताई जाती है यहां तक की सल्मान खान ने भी कई वार उनके जूते और चेन का जिक्र कर दिया जियां, एमसी स्टैन के लगजरी आउटफिट्स और उनके स्टाइल पर सब की नज़रे गई वही कुछ मिडिया रेपोर्ट्स की माने तो एमसी स्टैन के कुल संपत्ती लगबख 16 करोड उपए है रैपर कॉंसर्ट के जरिये, एमसी स्टैन अच्छी खासी कमाई करते है तो यह एमसी स्टैन के नए-ने गाने भी समय समय पर रिलीज होते रहते है